हे एवरीवन, मैं Sweety Gupta, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब? आई होप सब लोग अच्छे होंगे। तो आज की रेसिपी बहुत ही अमेजिंग और मज़ेदार होने वाली। तो आज हम बनाएंगे बिना दही और कम मसालों के साथ बिल्कुल मटन चिकन जितना टेस्टी सोया चंक्स की रेसिपी। तो आइए फटाफट से आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है आधा कप सोया चंक्स, ये वजन में पचास ग्राम है। दो बड़े साइज़ का प्याज कट कर लिया है मैंने। दो साबुत लहसुन लिया है, ये पूरी तरह से ऑप्शनल है। चार से पाँच खड़ा लाल मिर्च लिया है, आधा इंच ग्रेटेड अदरक लिया है और आठ से दस लहसुन की कलियाँ लिया है मैंने। अब हम फटाफट से आगे की प्रोसेस शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक बर्तन में गुनगुना पानी लिया है, ये ज़्यादा गर्म नहीं है, बिल्कुल गुनगुना है। इसमें हम सोया चंक्स को ऐड कर देंगे और इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। कवर करके पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि सोया चंक्स अच्छे से फूल जाए। तो पाँच मिनट बाद ये देखिए, ये पानी को ऑब्जर्व कर चुका है, यानी कि अच्छे से फूल चुका है। अब हम इसके अपने हाथों की सहायता से इस तरीके से दबा दबा कर सारे पानी को निचोड़ लेनी है। तो यहाँ पे सोया चंक्स जो है बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है। हम फटाफट से इसे सेलो फ्राई कर लेते हैं। तो उसके लिए कढ़ाई को अच्छे से गर्म कर लेनी है और तेल को भी अच्छे से गर्म कर लेनी है। कढ़ाई बिल्कुल अच्छे से गर्म होनी चाहिए। अब सोया चंक्स को ऐड कर देंगे और इसे लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे हल्का सा कलर चेंज होने तक, यानी कि बिल्कुल हल्का ब्राउन होने तक इसे तल कर निकाल लेनी है। तो इसे अब हम प्लेट में निकाल लेंगे। ध्यान रहे कढ़ाई जो अच्छे से गर्म होनी चाहिए, वरना सोया चंक्स जो है कढ़ाई के तले में चिपक जाता है। अब हम ग्रेवी के लिए एक प्रेशर कुकर लेंगे। कुकर को अच्छे से गर्म कर लेंगे। इसमें ऐड कर देंगे एक table spoon mustard oil. Oil को अच्छे से गर्म कर लेंगे, तब हम ऐड करेंगे एक चम्मच साबुत जीरा और मिर्च, छिला हुआ लहसुन और खड़ा लाल मिर्च। इन सभी चीज़ों को मिक्स करके हल्का सा सौते कर लेनी है। अब हम ऐड कर देंगे ग्रेटेड अदरक और साथ ही ऐड कर देंगे कटा हुआ प्याज। तो यहाँ पे मैंने प्याज इस तरीके से ऐड कर लिया है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेनी है। फ्लेम को मीडियम रखना है। तो यहाँ पर हम इस प्याज को प्रेशर कुक करेंगे। मिक्सी के जार में नहीं पीसनी है, जिससे कि इसका मिठास जो है बना रहे। तो अब हम ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार नमक और साबुत लहसुन। नमक ऐड करने से प्याज जो है जल्दी पक जाता है। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेनी है। तो अब हम ऐड कर देंगे बिल्कुल दो चम्मच जितना पानी। दो चम्मच से ज़्यादा पानी ऐड नहीं करनी है, बिल्कुल दो चम्मच ही ऐड करना है। कुकर का ढक्कन लगाएंगे और हाई फ्लेम पे एक सीटी, मीडियम फ्लेम पे दो सीटी, कुल तीन सीटी हमें लगानी है। कुल तीन सीटी आने के बाद इसे हम ऑटोमेटिक ठंडा होने देंगे। तो अब हम इसे खोल लेते हैं। तो ये देखिए हमारे प्याज और लहसुन दोनों अच्छे से पक चुका है। अगर आप मिक्सी में पीसे हुए प्याज से ग्रेवी बनाएंगे तो वो देखने में तो खूबसूरत दिखेगा, पर खाने में टेस्टी नहीं होता है। जैसे होटलों में अक्सर मिक्सी में प्याज पीस कर बनाते हैं लोग, क्योंकि उनको जल्दबाजी होती है, उनके पास इतना टाइम नहीं होता है कि वो प्रेशर कुक करें। तो अब हम यहाँ पे ऐड कर देंगे एक चम्मच गरम मसाला powder, sorry meat masala powder, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लो फ्लेम पर कवर करके दो से तीन मिनट के लिए छोड़ देंगे।
तो तीन मिनट हो चुका है, चेक कर लेते हैं। ये देखिए, मसालों से तेल अलग दिख रहा है, यानी कि मसाले हमारे अच्छे से पक चुके हैं। ये देखिए, इसे हम फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं आपको जूम आउट करके दिखा रही हूँ। ये देखिए, मसाले और प्याज बिल्कुल अच्छे से पक चुके हैं, इससे ज़्यादा हमें नहीं पकानी है। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे बिल्कुल कम मसाले ऐड किए हैं। तो मसालों में अब हम ऐड कर देंगे फ्राई किया हुआ सोयाबीन और इसे भी अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर पका लेंगे। तो ये अच्छे से पक चुका है। अब हम ऐड कर देंगे ग्रेवी के थिकनेस अकॉर्डिंग पानी। तो मैं यहाँ पे एक कप पानी ऐड की हूँ। आप जितना पतला या गाढ़ा रखना चाहते हैं ग्रेवी को, उसके अकॉर्डिंग पानी ऐड कर सकते हैं। तो अब हम प्रेशर कुकर के ढक्कन को लगाएँगे और सिर्फ एक सीटी हाई फ्लेम पे आने देंगे। तो यहाँ पे एक सीटी आ चुका है, इसे हम खोल लेते हैं। ये देखिए कि हमारी देखने में इतनी खूबसूरत दिख रही है सब्जी, तो खाने में टेस्टी तो होगा ही। तो फ्रेंड्स, आप यकीन नहीं करेंगे, जब कभी भी हमारे घर ग्रीन वेजिटेबल अवेलेबल नहीं रहता है तो मैं इसी तरीके से सोया चंक्स की सब्ज़ी बनाती हूँ और सबको बहुत पसंद आती है। तो अब हम इसे सर्विंग के लिए किसी बर्तन में निकाल लेंगे और थोड़ी सी कसूरी मेथी लेकर इस तरीके से चारों तरफ स्प्रिंकल कर देंगे। इससे जो है इसका फ्लेवर और टेस्ट और बढ़ जाता है। तो यहाँ भी हमारी मटन जैसी सब्ज़ी जो है बनकर रेडी है। बिल्कुल मटन और चिकन जितना टेस्टी है ये। तो हमें सपोर्ट करने के लिए कमेंट बॉक्स में जाकर अपना फीडबैक ज़रूर दें और हमारे चैनल को।